हेलो एवरीवन, मैं हूं पंकज और स्वागत है आप सबका easy tech with pankaj में। तो दोस्तों आज के video में हम बात कर रहे हैं कि आप किस तरीके से अपने Shorts Videos में thumbnail लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप नॉर्मल वीडियो में thumbnail लगाते हैं उसी तरीके से आपको Shorts Videos में भी thumbnail लगाना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है, क्योंकि दोस्तों जो यूट्यूब है वो दो तरीके से आपके जो Shorts Videos है उसको दिखाता है अपने व्यूवर्स को। तो पहला तरीका दोस्तों क्या होता है, जो अलग ही शॉर्ट सेक्शन यूट्यूब ने बना दिया है अब उस पर दोस्तों वो आपके Shorts Videos को दिखाता है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पर एक के बाद एक वीडियो अपने आप देखिए, आप इस तरीके से एक के बाद एक वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों वो Shorts Videos को आपके एक तो दिखाता है। तो दूसरा जो तरीका है दोस्तों, वहाँ पर आपको thumbnail लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि दोस्तों जो दूसरे तरीके में यूट्यूब अपने जो व्यूवर्स को आपका जो Shorts Videos दिखा रहा है वो होता है ब्राउज़र फीचर के जरिए। तो ब्राउज़र फीचर क्या होता है दोस्तों, जब आप अपनी यूट्यूब की ऐप ओपन करते हैं अपने फ़ोन पे तो देख सकते हैं आप, देखिए स्क्रॉल डाउन करते हुए बहुत से वीडियो देखते हैं। देखिए इस तरीके से वीडियो आप ऊपर करते हुए देखिए कोई सा भी वीडियो जो आपको पसंद आता है वो वीडियो आप देखते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ब्राउज़र फीचर होता है जो कि होम पेज में आपके वीडियो दिखाई देते हैं, वही ब्राउज़र फीचर में आते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपके Shorts Videos है यूट्यूब यहाँ पर भी दिखाता है। अब इसके दोस्तों दो फायदे होते हैं, अगर आपका चैनल मोनेटाइज है उसको भी दोस्तों फायदा मिलता है, और दोस्तों अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है उसको भी बहुत ही ज़्यादा फायदा उससे होता है। तो दोस्तों अगर मोनेटाइज आपका चैनल नहीं है तो फायदा आपका ये होगा, अगर कोई दोस्तों ब्राउज़र फीचर में जाके आपका यूट्यूब का जो Shorts Videos वो देख रहा है तो आपका जो वॉच टाइम है वो काउंट हो जाता है, और सब्सक्राइबर दोस्तों वैसे भी उसमें काउंट होते हैं। तो वॉच टाइम काउंट होने दोस्तों आपका जो क्राइटेरिया है वॉच टाइम का वो भी पूरा वहाँ सर हो सकता है, उस पर भी वॉच टाइम आपका ऐड हो जाएगा। और दोस्तों दूसरी बात है, अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तब तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छी बात होती है अगर कोई वीडियो आपका ब्राउज़र फीचर में जाकर देखता है, क्योंकि दोस्तों जब ब्राउज़र फीचर में कोई आपका वीडियोस देखता है जो शॉर्ट वीडियो है उस पर दोस्तों ऐड आने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस होते हैं। और दोस्तों अगर आपका वीडियो वायरल हो रहा है, ज़्यादा व्यूज़ उसमें आता है, तो अर्निंग भी आपकी Shorts Videos में हो जाएगी। तो ये फ़ायदा होता है दोस्तों अगर आप अपने Shorts Videos में thumbnail लगाते हैं। तो आज की video में हम दोस्तों यही सीखेंगे कि कितनी आसानी से आप अपने Shorts Videos में thumbnail लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो और चलते हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे। तो चलिए दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर हम आ चुके हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको Shorts Videos को अपलोड करना पड़ेगा। उसके लिए दोस्तों आप यूट्यूब ऐप को ओपन कर लीजिए। अब दोस्तों Shorts Videos जो अपलोड होते हैं प्लस साइन का देखिए, यहाँ प्लस साइन पर आप क्लिक करिए, क्रिएट ए शॉर्ट्स पे जाइए। यहाँ से आप डायरेक्टली भी Shorts Videos बना सकते हैं। आपको फ़ोन को हॉरिजॉन्टल रखना पड़ेगा इसी तरीके से। अब दोस्तों आप अपलोड भी कर सकते हैं, लेकिन जो आपका वीडियो होगा वो एक मिनट से कम का होना चाहिए, तभी वो Shorts Videos माना जाता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरीके से जाके आप कोई सा भी वीडियो अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैंने पहले से ही अपलोड इसमें करा हुआ है, तो देखते हैं वो अपलोड हुआ है कि नहीं हुआ है। तो देख सकते हैं अपलोड हो चुका है हमारा वीडियो। और दोस्तों चलते हैं अपने अब वाई टी स्टूडियो हमको ओपन करना पड़ेगा, तो उसको बैक कर लीजिए आप और वाई टी स्टूडियो जो ऐप है उसको ओपन कर लीजिए। और दोस्तों अगर आप क्रिएटर हैं तो आप इसका यूज़ ज़रूर आप करते होंगे। तो चलिए वाई टी स्टूडियो को ओपन करिए आप। और यहाँ पर देखिए ये प्राइवेट में अभी वीडियो आपको दिखाई दे रहा होगा, देखिए तो प्राइवेट में ये वीडियो अभी है, तो इस पर आप क्लिक कर लीजिए आप।
तो दोस्तों इस तरीके से ये वीडियो मैंने अपलोड करा है। देखिए मैंने टाइटल भी यहाँ पर दे दिया था। देखिए टाइटल देते समय आप Shorts Videos जो बना रहे हैं उसमें हैशटैग शॉर्ट्स और हैशटैग Shorts Videos जरूर डालिएगा। तो चलिए आप पेंसिल के साइन पर क्लिक करिए। आप देख सकते हैं दोस्तों अभी thumbnail जो है वो इतना अच्छा नहीं लग रहा है हमको, बाय डिफॉल्ट कोई सा भी इसमें सेव हो चुका है, तो इसको चेंज करना है हमें अब। तो चलिए पेंसिल का साइन आपको दिखाई दे रहा है तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए। अब आप देख सकते हैं दोस्तों thumbnail हमारा इस तरीके से अभी दिखाई देगा। दोस्तों Shorts Videos में तो इसी तरीके से ये जाएगा, लेकिन जब दोस्तों ब्राउजर फीचर में जाएगा उसके लिए दोस्तों हमको इसमें thumbnail सेट करना है। तो यहाँ पर देखिए thumbnail के ऊपर पेंसिल का साइन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कस्टम thumbnail, और देखिए ये बाय डिफॉल्ट thumbnail इसमें जनरेट हो रही है। तो कस्टम thumbnail ऐड करने के लिए दोस्तों आपको कस्टम thumbnail है जो उस पर क्लिक करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आपका चैनल नया है और आपने अपने चैनल को वेरीफाई नहीं कराया हुआ है तो आप कस्टम thumbnail इसमें नहीं लगा सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों पहले आपको अपने मोबाइल नंबर से अपना जो यूट्यूब चैनल है उसको वेरीफाई कराना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आपको वेरीफाई कराना नहीं आता है तो आई बटन पे आप देख सकते हैं लिंक आ रहा है, उसमें मैंने पूरे तक प्रोसेस बताया हुआ है आप किस तरीके से हम नए चैनल को वेरीफाई कराएंगे अपने मोबाइल नंबर से, तो वहाँ जाके आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए अब इसको चेंज करते हैं इसके thumbnail को। तो कस्टम thumbnail पर आप क्लिक करिए और देख सकते हैं दोस्तों ये वाला thumbnail हम इसमें लगा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों इससे पहले मेरा एक फूड चैनल है, मैं उसी में आपको ही दिखा रहा हूँ। तो आपका किसी भी कैटेगरी का दोस्तों चैनल हो, आप यही प्रोसेस आप करिएगा thumbnail लगाने के लिए। तो देखिए मैंने ये thumbnail इसमें लगा दिया है, अब इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और आप देख सकते हैं जो हमारा thumbnail है यहाँ पर लग चुका है। अब पहले से देखिए कितना बढ़िया ये लग रहा है। एक बार को कोई ना कोई इस पर क्लिक करके जरूर देखेगा कि इस वीडियो में क्या है। और दोस्तों अगर आपको टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग लगाने इसमें नहीं आते तो इसका वीडियो मैं पहले से बनाया हुआ है इसमें, तो आई बटन पे आप वहां जाकर देख सकते हैं, मैंने पूरी तरीके से उसमें बताया कि Shorts Videos को आपको कैसे अपलोड करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से आप अपने जो thumbnail है उसको इस पर लगाएंगे Shorts Videos में। तो यहाँ से इसको सेव कर लीजिए आप। तो दोस्तों वीडियो को देखकर अब आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से आपने Shorts Videos में thumbnail लगाने हैं।
Hey there.
और दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, दोस्तों को शेयर भी जरूर करिएगा।
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
और दोस्तों हमारे channel easy tech with Pankaj को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल में मैं इसी तरीके से यूट्यूब रिलेटेड वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं बहुत ही जल्द एक और नई वीडियो में अपने channel easy tech with Pankaj में।